स्वागत है दोस्तों आज के एक और न्यू वीडियो पे। आज के इस वीडियो का टॉपिक है कि हमें एसी की जगह duct cooler क्यों इंस्टॉल कराना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं duct cooler की। duct cooler एक ऐसा कूलर होता है जो डक्ट के थ्रू आपके हज़ार से 1500 स्क्वायर फीट के एरिया को आराम से कूलिंग कर सकता है, वो भी लो इंस्टॉलेशन कॉस्ट के साथ। और duct cooler के मेंटेनेंस की बात करें तो साल में इसका एक बारी का मेंटेनेंस होता है, वो भी हल्का फुल्का ही मेंटेनेंस कराना पड़ता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। फिर बात करें हम कि एसी हमें क्यों नहीं लगवाना चाहिए, तो इसका सबसे पहला और सबसे बड़ा रीज़न है हमारी हेल्थ एयर सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोगों को एसी के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो पता ही नहीं है और ना ही आप लोगों ने कभी गूगल में सर्च करके देखा। और जिन लोगों को पता है एसी के साइड इफेक्ट्स के बारे में, वो लोग एसी कभी भी नहीं लगवाना चाहेंगे। अगर आपको एसी के साइड इफेक्ट्स के बारे में जानना है तो आप गूगल में एक बार जरूर सर्च करिएगा कि एसी के एयर फ्लो से हमें क्या-क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो अपने घरों में एसी लगवा के रखे हैं और रात में लंबे समय के लिए उसी एसी को ऑन करके जरूर सोते होंगे। तो आप लोगों को बता दूं कि ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है। अगर आप एसी की एयर में दो घंटे भी रहते हैं तो एसी की एयर आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल साबित होती है। एसी ना लगवाने के बहुत सारे रीजंस हैं दोस्तों, जैसे कि climate change, global warming, healthier system, high side effect on your body. ऐसे कई सारे रीजंस आप गूगल में सर्च करके देख सकते हैं कि एसी हमें क्यों नहीं लगवाना चाहिए। या फिर आप ये भी सर्च कर सकते हैं कि ac better है या फिर duct cooler या फिर कोई भी एयर कूलर। फिर बात आती है कि हमें duct cooler ही क्यों लगवाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहला रीज़न है कि जो इसमें से एयर प्रोवाइड होती है वो 100% फ्रेश एंड नेचुरली एयर होती है। दूसरा बड़ा रीज़न है कि ये आपके 1000 से 1500 स्क्वायर फीट एरिया में आराम से कूलिंग कर सकता है, जबकि आप कोई एसी परचेज करते हैं तो उससे आप सिर्फ एक ही रूम को कूल कर पाते हैं। फिर एक और बात आती है humidity प्रॉब्लम्स की। तो दोस्तों जब आप एसी लगवाते हैं तो आप अपने रूम्स के लिए काफ़ी कुछ करते हैं ताकि एसी की जो एयर है वो बाहर लीक ना हो और रूम काफ़ी अच्छे से ठंडा रहे। तो आप duct cooler के साथ इसका उल्टा कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में ज़्यादा humidity होती है तो आपके जो रूम्स हैं उनमें प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन होना चाहिए ताकि duct cooler की जो एयर फ्लो है, जो एयर है वो एक तरफ से आए और दूसरी तरफ से जो नेगेटिव एयर है वो बाहर जा सके, फ्रेश एयर आती रहे और नेगेटिव एयर बाहर जा सके। Humidity प्रॉब्लम की बात करें तो आपके एरिया में जब ऑलरेडी humidity लेवल हाई होता है तो आप उस टाइम पे भी क्या करते हैं कि आपके जो duct cooler होते हैं, जो आपके एयर कूलर होते हैं, उनके जो कूलिंग पंप होता है उसको आप ऑन करके आपका कूलर या फिर duct cooler चलाते हैं, जिस वजह से जो humidity का लेवल होता है वो और बढ़ जाता है और हमारी बॉडी में चिपचिपाहट सा और भी ज़्यादा महसूस होने लगता है।
और जब आपके रूम्स में प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं होगा तो ये जो चिपचिपाहट सा है और जो humidity लेवल है वो आपके रूम्स में और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर मैं आपको एक अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा कि मैं अभी इंदौर में हूँ और यहाँ पे जो humidity लेवल है वो 80 परसेंट है। और मैं जिस रूम में रहता हूँ उस पर प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन भी है, एक तरफ से एयर आती है और दूसरी तरफ से बाहर निकल जाती है। और मैं अपने air cooler को बिना कूलिंग पंप ऑन किए ही डेली चलाता हूँ और जो चिपचिपाहट सा हमें महसूस होता है वो बिल्कुल भी नहीं होता है। तो कहने का मतलब यही है कि आप अपने रूम्स का प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन जरूर कराएं, जिस वजह से आपको जो humidity लेवल हाई होता है, जो humidity की प्रॉब्लम्स आती है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। आप लोग एसी के लिए तो प्रॉपर मेंटेनेंस रखते ही हैं रूम का कि एयर फ्लो बाहर ना जाए, तो अगर आप duct cooler लगवाएंगे तो आप duct cooler के साथ भी ऐसा वेंटिलेशन रख सकते हैं जिससे आपकी जो रूम में फ्रेश एयर है वो आती रहे और जो नेगेटिव एयर है वो बाहर जाती रहे। इससे आपका humidity लेवल भी पूरा कंट्रोल में रहेगा। तो दोस्तों, जो रीजंस मैंने आपको बताए हैं एसी ना लगवाने के, I hope आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ ही गया होगा। और आप एक बार गूगल सर्च करके जरूर देखिएगा कि एसी से हमें कौन-कौन से साइड इफेक्ट्स होते हैं और आपको पता चल ही गया होगा कि क्यों हमें एसी की जगह duct air cooler ही इंस्टॉल कराना चाहिए। तो आज के लिए बस, मिलते हैं आपसे एक और न्यू वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर करिएगा। Thanks for watching.
Ice fire रिश्ता एक विश्वास का।